Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार से सब्जी की रेसिपी। इसे देखकर तो आपको पता चल ही गया होगा, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, इसका नाम है ड्रम स्टिक। तो चलिए फटाफट से ड्रम स्टिक की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई के अंदर मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है और यहाँ पर मैंने ड्रम स्टिक को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में काट कर इसके ऊपर का छिलका निकाल कर इसे ले लिया है। छिलका निकालने के बाद हम इसे एक बार पानी से धो लेंगे, उसके बाद इसे बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे काटने से पहले धो कर ले लिया था। अब हम इसे बॉईल कर लेंगे। बिल्कुल दो से तीन मिनट के अंदर ये कुक हो जाएंगी। जैसे हम इसे हाथों से दबाते हैं और ये अच्छे से दबने लगती है, मतलब ये कुक हो चुकी है। तो यहाँ पर हम इसे दो मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर नमक भी इसके अंदर डाल सकते हो, पर मैंने इसके अंदर नमक नहीं डाला है क्योंकि हम सब्जी बनाएंगे तो सब्जी के अंदर भी नमक डलेगा। तो यहाँ देखिए इस तरह से इसे प्लेट में लेकर हम प्रेस कर कर देखते हैं। बहुत ही आसानी से ये प्रेस हो रही है, मतलब ये बहुत ही परफेक्टली कुक हो चुकी है। हम इसे बहुत ज़्यादा भी बॉईल नहीं करेंगे, नहीं तो इसके धागे खाते समय मुंह में आएंगे। तो चलिए अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और फिर से एक कढ़ाई लेकर इसके अंदर हम डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल डाला है। जैसे ही ऑयल गर्म होता है इसके अंदर हम राई और जीरे का तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच इसके अंदर जीरा डाल दिया है और आधा चम्मच हम इसके अंदर डाल देंगे सरसों यानी कि राई। अब दोनों को हम अच्छे से चटकने देंगे। आठ से दस करी पत्ते इसके अंदर डाल देंगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे लहसुन। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः कली लहसुन को इस तरह पेस्ट बनाकर ले लिया है, दरदरा सा, बिल्कुल फाइन पेस्ट हमको इसका नहीं चाहिए। अब हम इसके अंदर डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच। अब हम इसके अंदर डाल देंगे हल्दी पाउडर वन फोर्थ टी स्पून। अब मैं इसके अंदर डाल देती हूँ पानी। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। पानी डालने के बाद हम फ्लेम को हाई पर ही रखेंगे और इसके अंदर और मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच डाल दिया है गरम मसाला, आधा चम्मच मैंने डाल दिया यहाँ पर धनिया पाउडर और अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक को आप कम या ज़्यादा आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ मूंगफली का आटा। यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच मूंगफली का आटा लिया है। इस सब्जी के अंदर आप प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर मुझे इसी तरह से ये सब्जी बहुत पसंद है। आप कितने लोगों की सब्जी बनाते हैं इसके ऊपर पानी का इस्तेमाल कम या ज़्यादा कर सकते हो। आज मैंने चार लोगों के लिए सब्जी बनाई है, तो इसके लिए मैंने एक गिलास पानी लिया है और पाव किलो की उतनी ड्रम स्टिक ली है। जैसे ही पानी में उबाल आ जाए हम इसके अंदर ड्रम स्टिक डाल देंगे। ड्रम स्टिक को हमने उबालते समय जो पानी का इस्तेमाल किया था उससे हमने इसे निकाल दिया है। उस पानी को हम सब्जी के अंदर नहीं डालेंगे। अब हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर दो से तीन बॉईल आने देंगे ताकि जो भी पानी के अंदर मसाले हैं वो ड्रम स्टिक के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से ये सब्जी बनकर तैयार है। बिल्कुल दो से तीन मिनट के अंदर ये सब्जी बन जाती है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। इस सब्जी को आप रोटी चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही आसान सी रेसिपी। जब भी समय कम हो और आपको कुछ खास बनाना हो तो इस सब्जी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.